कल हमारा क्वेश्चन Of The Day था कि इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने new air quality guidelines issue की है और इसका सही आंसर है डब्ल्यू एच ओ यानी World Health Organization. So hello friends, मेरा नाम है Nihal Sagar और आपका स्वागत है 25 September 2021 के top 10 current affairs of the day में। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, अवीक सरकार दोबारा प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के चेयरमैन इलेक्ट हुए हैं। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की बात करें तो फॉर्मेशन 1947 में हुआ, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली और चेयरमैन अवीक सरकार है। Number two, defence ministry 118 Arjuna M K one A main battle tanks खरीदेगा। इसकी कीमत 7500 करोड़ रुपीस होगी। Number three, Leh the Himalayan film festival के पहले एडिशन को होस्ट करेगा। लद्दाख की बात करें तो कैपिटल है लेह और लेफ्टिनेंट गवर्नर है आर के माथुर। नंबर फोर, हिमाचल प्रदेश में लाहौल स्पीति के काजा में दुनिया का highest electric vehicle charging station लगाया गया है। इसे 500 फीट की ऊंचाई पर लगाया गया है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो कैपिटल है Shimla, winter capital Dharamshala, CM Jairam Thakur और गवर्नर है Rajendra Vishwanath Arlekar. Number five, the pension fund regulatory and development authority first October को नेशनल पेमेंट सिस्टम दिवस ऑब्जर्व करेगा। नंबर सिक्स, नैसकॉम की एक रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक इंडिया में crypto tech industry 241 million dollar पहुंच जाएगी, जबकि ग्लोबली 2026 तक क्रिप्टो टेक इंडस्ट्री 2.3 बिलियन डॉलर की हो जाएगी। नैसकॉम यानी national association of software and service companies की बात करें तो इसका फॉर्मेशन 1988 में हुआ था। हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश में है और रेखा एम मेनन इसकी चेयरपर्सन है। नंबर सेवन, इंडिया के प्रेसिडेंट 42 लोगों को तीन अलग कैटेगरीज में नेशनल सर्विस स्कीम अवार्ड से सम्मानित करेंगे। ये अवार्ड कम्युनिटी सर्विस में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जाता है। नंबर एट, ऑथर चेतन भगत अपनी नई बुक फोर हंड्रेड डेज को अक्टूबर में लॉन्च करेंगे। इस बुक को वेस्टलैंड ने पब्लिश किया है। नंबर नाइन, सिक्किम में NTPC के 510 मेगावाट तीस्ता 5 पावर स्टेशन को इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन की तरफ से ब्लू प्लैनेट प्राइज़ मिला है। सिक्किम की बात करें तो कैपिटल है गैंगटॉक, सीएम प्रेम सिंह तमांग और गंगा प्रसाद जी गवर्नर हैं। Number ten, Odisha junior men's hockey world cup को होस्ट करेगा। ओडिशा की बात करें तो कैपिटल है भुवनेश्वर, सीएम नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। आज का क्वेश्चन Of The Day है कि इनमें से किस देश ने थर्टी ईयर्स में पहली बार किसी फिल्म की पब्लिक स्क्रीनिंग की है, और आपके ऑप्शंस हैं एथियोपिया, केन्या, सोमालिया, नाइजीरिया या सूडान। आंसर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये थे आज के top ten current affairs of the day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और डेली ऐसे ही top ten current affairs of the day देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching and have a nice day.